रामं रघुवंशनाथम। सोलह मई बाईस, सोलह मई बाईस दिन सोमवार। इधर GYANWapi मस्जिद में सर्वे चल रहा था। बाबा आशुतोष साक्षात प्रकट हुए। उधर मुस्लिम पक्षकारों ने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया। उनका उद्देश्य सिर्फ एक ही था कि किसी भी प्रकार से इस सर्वे को रोका जाए। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन डाली। सुप्रीम कोर्ट ने में पहले भी पिटीशन डाले थे, सो, सोमवार को सुनवाई होनी ही थी। मुस्लिम पक्ष के वकील ने कहा कि हुजूर सबसे पहले तो वो ऑर्डर दिया जाए जिससे कि लोअर कोर्ट की का जो आज्ञा है, जो ऑर्डर है कि उसका सर्वे, वो सर्वे रोक दिया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा नो, सर्वे होगा। सुप्रीम कोर्ट के इस स्टेटमेंट से ये लोग थोड़ा सा हमें, फिर इन लोगों ने दूसरी बुद्धि डाली, हुजूर उस लोअर कोर्ट ने तो कहा है कि शिवलिंग जो है वो तो हमारा फव्वारा है, उसको घेरने की बात कही है, प्रोटेक्शन की बात कही है, सीआरपीएफ को सुपुर्द करने की बात कही है, इसमें बुरा क्या है? सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर कुछ मटेरियल निकले हैं, हिंदू पक्ष शिवलिंग कहता है आप उसे फव्वारा करते हैं, तो जब उसको रखेंगे सुरक्षित तभी तो जांच होगी, इसलिए सीआरपीएफ का प्रोटेक्शन उसे मिलता रहेगा। तीसरा, तब उन लोगों ने कहा कि हमको नमाज अदा करने की छूट पर भी लोअर कोर्ट ने पाबंदी लगा दी है, मात्र 20 नमाजियों को जाने की अनुमति दी है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम नमाज अदा करने पर रोक नहीं लगाएंगे, आप जाइए। तब चौथा प्रश्न मुस्लिम पक्षकारों ने कहा कि हम वजू कहाँ करेंगे? वजू तो वहीं होता है, उसी तालाब के जल में होता है जहां शिवलिंग है। जो हिंदू पक्ष कहता है इसे शिवलिंग, हम उसे फव्वारा कहते हैं। <coughs> तो कहा कि सरकार से कहिए अब उस तालाब में आपको हम जाने नहीं देंगे। खामोशी फैल गई मुस्लिम पक्षकारों में। आप इसे फव्वारा कहते हो, 12.8 इंच डायमीटर का मोटा वो शिवलिंग है, 12 फीट लंबा है, पत्थर पे बना हुआ है, पत्थर से बना हुआ है। उसी के तरफ हमारे नंदी भगवान अपलक निगाहों से देख रहे हैं। किस मस्जिद में ऐसा होता है? हालात बड़े ही मुश्किल भरे हैं। हुजूर, सर्वे रोक दो। सुप्रीम कोर्ट ने सर्वे रोकने से मना कर दिया। हुजूर, प्रोटेक्शन में शिवलिंग क्यों रहेगा? क्यों नहीं रहेगा? क्या आप उसको उखाड़ के फेंक दो, तोड़ दो, भंग कर दो? क्या औरंगज़ेब की आत्मा जी करके आ गई? नहीं। तब तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर प्रोटेक्शन की बात लोअर कोर्ट ने किया है तो सही किया है, हम उसका समर्थन करते हैं। तीसरा बात इनका सुप्रीम कोर्ट ने माना, लोअर कोर्ट ने बीस नमाजियों को जाने की इजाज़त दी थी, बोले थे कि हम नमाज अदा करेंगे, नमाज अदा कीजिए। लेकिन तब इन लोगों ने चौथा प्रश्न कहा कि वजू तो हम उसी जल में करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये कोई ज़रूरी नहीं है, आपको वजू करने के लिए वो जल नहीं मिलेगा।